Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे रिसेंट न्यूज़ का, जिसमें कि जो sri lanka के fishermen हैं, मछुआरे जो हैं, उनके द्वारा भी Recently बोला गया है कि जो Indian trawlers के जो नंबर्स हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा सडन इंक्रीमेंट हुआ है। Trawlers मतलब बेसिकली ये इस टाइप के जो नाव्स होते हैं जो स्पेसिफिकली फिशिंग के लिए होते हैं, उन सब की यहाँ पे बात की जा रही है। उन सब में काफ़ी ज़्यादा सडनली इंक्रीमेंट हुआ है जो india और sri lanka के बीच का ये वाला जो रीजन है यहाँ पे। तो इसके बारे में पूरे डिटेल में हम बात करेंगे क्या सिचुएशन है। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. So अभी Recently जो sri lanka के जो northern fishermen है, मतलब कि जैसे ये sri lanka का मैप है, तो ये जो नदर्न पोर्शन जहाँ पे कि जो जफना जगह है, वहाँ के fishermen के द्वारा भी Recently रिपोर्ट किया गया है कि जो Indian trawlers हैं उनकी जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है उनके जो territorial वाटर में। अभी territorial वाटर की सिचुएशन मतलब ये हो गया कि जैसे कोई भी कंट्री जो है उसकी जो बेस लाइन होती है उससे 12 nautical माइल्स की दूरी तक ही वो उनका सी का एरिया होता है, उसमें ही वो फिशिंग वगैरह कर सकते हैं। उसके बाहर अगर जाते हैं तो वो किसी और कंट्री का हो जाता है। जैसे कि अभी यहाँ पे india और sri lanka के बीच की ये सिचुएशन क्रिएट हो रही है। और यहाँ पे जो ये Jaffna Peninsula जो है sri lanka का, और जिसके fishermen के द्वारा भी Recently बोला गया है, तो उनकी काफ़ी ज़्यादा उनको मतलब लॉस हो चुका है इस सिचुएशन की वजह से। उनका मेन जो सोर्स, इनकम का सोर्स जो होता है वो बेसिकली यहाँ से फिशिंग वगैरह का होता है। बट जो india के जो Tamil Nadu रीजन के जो ये fishermen हैं, जिनके Indian trawlers जो हैं काफ़ी ज़्यादा ये जफना वाले रीजन में बढ़ गए हैं। इसको अगर हम जोग्राफिकली देखें तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे ये india है और यहाँ पे ये Tamil Nadu है और यहाँ पे sri lanka है। इन दोनों के बीच में जैसे यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार होता है और यहाँ पे पाल्क बे होती है और ऊपर में यहाँ पे पाल्क स्टेट होती है, ठीक है। और यहाँ पे है ये जफना जगह और यहाँ पे एक आइलैंड भी पाया जाता है जिसका नाम कच्चथाव्यू आइलैंड है, जिसपे कि india और sri lanka की काफ़ी बाउंड्री डिस्प्यूट होती थी पहले, बट अब इसको रिजॉल्व कर लिया गया। तो इस वाले रीजन में जो Tamil Nadu के जो Indian trawlers हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं, जिससे कि जो ये Jaffna Peninsula रीजन के जो fishermen हैं उन सब के लिए काफ़ी ज़्यादा लॉस हो रहा है। तो इस टाइप की जो सिचुएशंस होती हैं india और sri lanka के बीच में ये फिशिंग से रिलेटेड, इन सब को रिजॉल्व करने के लिए ही india की जो Ministry of Agriculture and Farmers Welfare है, उसके अलावा जैसे sri lanka की जो Ministry of Fisheries and Aquatic Resources जो है, उन दोनों के द्वारा एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप सेटअप किया गया, जिससे कि ये फिशिंग की जो सिचुएशन है या फिर फिशरमैन्स की जो सिचुएशन वाला इशू है इसको परमानेंटली रिजॉल्व कर दिया जा सके। इसके अलावा एक एग्रीमेंट और किया गया था जिसको कि international maritime boundary line agreement बोलते हैं इन दोनों कंट्रीज के बीच में, जिससे कि एक बाउंड्री लाइन बनाई जा सकेगी। जैसे मान लो यहाँ पे india, यहाँ पे sri lanka है, तो ये बाउंड्री लाइन इन दोनों के बीच में बना दी, तो ये जो Indian trawlers हैं बस ये यहाँ तक ही फिशिंग कर सकते हैं, इस एरिया को क्रॉस नहीं करेंगे, क्योंकि उसके बाद में sri lanka के द्वारा यहाँ पे जो sri lanka के जो लॉज हैं वो लगेंगे। जैसे कि कई सारे लॉज हैं sri lanka के, अगर हम बात करें जैसे पिछले कुछ सालों में कई सारे टफर लॉज बनाए गए हैं sri lanka के द्वारा, जैसे बॉटम ट्रॉलिंग जो होती है उसको बैन कर दिया गया है। उसके अलावा काफ़ी ज़्यादा मतलब पैसे के फाइन्स लगाए गए हैं अगर वो ट्रेस पासिंग करते हैं फॉरेन वेसल में, मतलब अगर इंडियंस sri lanka के वेसल्स में जाके ट्रेस पासिंग करते हैं तो ऐसी सिचुएशन में काफ़ी भारी फाइन उनको देना पड़ेगा। और इसके साथ साथ जो sri lanka की जो नेवी है उसके द्वारा 2007 में 450 Indian fishermen को अरेस्ट किया गया था और उसके बाद 2018 में 156 fishermen को पोचिंग के चार्ज में अरेस्ट किया गया था। और 2019 की बात करें तो 2019 में टोटल 210 जो Indian fishermen है उनको अरेस्ट किया गया था। बट 2020 में अभी तक ओनली 34 लोगों को अरेस्ट किया गया है sri lanka की नेवी के द्वारा। यहाँ पे हम इंडियंस के अरेस्ट की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे मेनली सिचुएशन क्या क्रिएट होती है sri lanka में, जो sri lanka का जो Jaffna Peninsula है वहाँ पे जो लोग हैं जो जिनका मेनली मतलब जो फिशिंग जो होती है उस पर ही वो जीते हैं। तो और अभी जो सिचुएशन चल रही है कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन वैसे ही चल रही है पेंडेमिक की, तो इस वजह से वैसे ही उनकी इनकम नहीं हो पा रही है। और ऐसी सिचुएशन में जो Indian trawlers हैं वो जाके वहाँ पे फिशिंग कर रहे हैं तो उनका जो प्राइमरी सोर्स है वो काफ़ी ज़्यादा थ्रेटन फील करता है इस वजह से। और जो ये 2020 में ओनली 34 लोगों को अरेस्ट किया गया है, ये बेसिकली कोविड नाइन्टीन की वजह से भी इसको हम बोल सकते हैं, क्योंकि जो Tamil Nadu के जो fishermen हैं जो कि अभी वहाँ पे ट्रेस पासिंग कर रहे हैं जो sri lanka वाले उस रीजन में, तो कोविड नाइन्टीन के चलते हुए जो sri lanka की नेवी है वो काफ़ी रिलेक्टेंट हो चुकी है उनको अरेस्ट करने की सिचुएशन को लेके। तो इस वजह से भी ये नंबर्स हैं जो काफ़ी ज़्यादा डाउन, इस वजह से भी हम इनको बोल सकते हैं। सो, यही थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन sri lanka और india के बारे में। इंडियन जो trawlers हैं जिनकी संख्या अभी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है sri lanka के उस, अ, जो territorial वाटर है वहाँ पे, उस सब के बारे में। Hopefully you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.